हेलो दोस्तों, सभी को मेरा नमस्कार। और आज हम TP link का एक router जिसका मॉडल नंबर है T L W R seven four zero N, इसमें हम आज DHCP को डिसेबल करना सिखाएंगे। क्योंकि DHCP disable क्यों करते हैं इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि अपने जो इंटरनेट में जो वायरलेस होता है उसको सिक्योर करने के लिए डिसेबल किया जाता है। साथ ही यदि हम router को एज ए Switch के रूप में कॉन्फ़िगर करते हैं तब भी DHCP को डिसेबल किया जाता है। दोस्तों, router में जब DHCP enable रहता है तो उस समय ये dhcp server के रूप में हमारा router काम करता है और अपने क्लाइंट को ये ऑटोमेटिक ही आईपी असाइन कर देता है। और जब DHCP disable कर दिया जाता है तो उस समय हमारा ये dhcp server अपने क्लाइंट को ऑटोमेटिक आईपी प्रोवाइड नहीं करता, फिर हमें उस समय मैनुअली आईपी उसको प्रोवाइड किया जाता है। तो दोस्तों, जो लोग अभी मेरे चैनल पर नए हैं जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लास्ट तक देखना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है। और अपने router को DHCP disable करने के लिए ये सात स्टेप हैं, उनको वन बाय वन फॉलो करना है। तो सबसे पहले अपने सर्च बार को ओपन कर लीजिए और यहाँ पे one ninety two one sixty eight zero dot one type कीजिए तो यहाँ पे आपका लॉगिन पेज ओपन होगा। यहाँ पे by default admin admin user name password देने के बाद इसका फर्स्ट कॉन्फ़िगरेशन पेज जो सेटअप मोड में ओपन हो जाएगा। दोस्तों, इस router के लेफ्ट साइड में इसके काफ़ी मेनू ऑप्शन दिए हुए हैं। यहाँ पे DHCP पर क्लिक करना है। ये बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे DHCP enable होता है। चूँकि दोस्तों चूँकि इस router को हम एज ए Switch कॉन्फ़िगर कर रहे हैं, इसलिए इस router को DHCP disable करना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पे DHCP disable पर क्लिक कर देना, नीचे सेव के बटन को क्लिक कर देना। जैसे ही इसको सेव के बटन को क्लिक करोगे तो आपका जो router है ये रिबूट होने के लिए ऑप्शन मांगेगा और आप पे यहाँ पे क्लिक here पर क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिकली आपका router थर्टी सेकेंड में रिबूट हो जाएगा और आपकी जो DHCP की जो कॉन्फ़िगरेशन की है डिसेबल की वो सेव हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए ये थर्टी सेकेंड के आसपास टाइम लेगा। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने DHCP को किस तरह से डिसेबल करते हैं वो आज हम इस वीडियो में लाइव दिखाया है। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताना है और वीडियो को लाइक करते हुए वीडियो को शेयर करना है और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना है। Thank you to watch my video.